नमस्कार दोस्तों, पूजा शिक्ती चानल में आप सभी मेरे भाईयों और भेनों का बहुत बहुत स्वागत है, जैमादादी दोस्तों आज जिस नए विशे पर हम चर्चा करेंगे, वो है सूरे देव को जल देने का सही तरीका क्या होता है, किन गलतियों से हमें बचना चाहिए साथ ही साथ आज आपको बताएंगे कि सरकारी नौकरी के लिए आपको क्या ऐसा उपाई करें कि सूरी को जल देने के बाद आपका सूरी भी हो चिका हो जाए सरकारी नौकरी भी आपको मिल जाए समाज मिमान सम्मान के साथ साथ संबंदियों से भी जो हैं आपके संबंद अच्छे हो जाए यानि की जितने भी आपके आसपास लोग हैं व्यक्ति हैं जिनसे हमारा कुछ ना कुछ संबंद होता है जिने हम प्रेम करते हैं उनसे हमारे संबंद सदेव अच्छे रहें परन्तु संबंद अच्छे होने के बा जाते हैं परंतु सूर्यदेव को जल देने के बाद आप जो है निडर बनते हैं आप तेजस्वी बनते हैं साथ ही साथ आपका समाज में जो है बहुत जादा मान सम्मान बढ़ने लगता है परंतु कई लोग जो है सूर्यदेव को जल जो है बहुत गलत तरीके से देखते हैं तो आज हम देखते हैं हिंदू मानत्याओं में सूरिदेव को जल देने की महिमा बताई गई है क्यों क्योंकि नव ग्रहों के स्वामी सूरिदेव बताई गई है हमारे ग्रहों के स्वामी जो है सूरिदेव बताई गई है वैदिकाल से ही उनकी उपासना होती आ रही है विश विश्नु धर्ती पर श्री राम के रूप में जब अफ्तरित हुए थे तब वो अपने दिन का आरहम जो है सूर नारायन की पूजा की उपरांती करते थे दरसल सूर के प्रत्यक्ष देवता माना गया है क्योंकि उन्हें हर कोई साक्षा देख सकता है अपनी आखों के द्वा में मौज़ू सूर ग्रह को पिता या जेश्टरक का दरजा दिया जाता है जिस जाता है कि कुनली में सूर की श्थिति सही नहीं होती एंका तापदी हो तो उसे सूर को जल चढ़ाने की सलह दी जाती है लेकिन कई पार ऐसा होता है कि नेमें तور पर जल चढ़ाने माई नही तरीका पता होना चाहिए जैसे हम मंत्रों का सही तरीका होता है पूजा पाट का सही तरीका होता है दीप्रजुलित करने का सही तरीका होता है उसी प्रकार सूरे देव को जल देने का भी सही तरीका होता है सूरे देव को जल चाढ़ाने का सबसे पहला नियम यह है कि उनको ज जो है अपना kitchen का फार समालना होता है या बहुत सारे सुबे सुबे के काम होते हैं उन्हें तो ऐसे time पर आप जो है जब first time आप जल देंगे या ये क्रियाई शुरू करते हैं उपासना शुरू करते हैं उसी समय पर आप प्रंड ले लीजिए या आप जब उपासना करते हैं तब आप कहे दीजे कि हम ग्रहस्त जीवन में हैं तदा हमसे अगर कोई भूल चुक हो जाए स्वामी तो हमें शमा करें यह चीजें आप अपने शब्दों में कह सकते हैं उसके बाद आप जो समय होता है उसका निर्धारन कर लीजिए जैसे अगर आपका कार जो है सुभे नौ बज़े तक आप कर लेते हैं तो नौ साड़े नौ के बीच में डेली आप जल दे दे या साड़े नौ से दस के बीच में अगर आप डेली जल दे सकते हैं तो वो नियम जो है आप बना ले परंतु एक नियम या एक समय आपका होना चाहिए जल देने का इस बात का करेपे आप ध्यान रखें कई बार ऐसा होता है हम सुबह 8 बजे जल दे रहे हैं फिर हम दूसरे दिन जो है दुपहर में 1 बजे जल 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 रहे हैं परंतु दुबहर का समय का जो जल अर्धपित किया जाता है या हमें अर्ध देते हैं उसकी कोई माननेता नहीं होती है, हाँ अगर आप बिमार हैं या किनी वज़़ाओं से बहुत परिशानी में हैं, उसके बाद अगर आप जल देते हैं और शमायाशना करते हैं तब आपको वो जो है जल आप अर्द दे सकते हैं परन्तु अगर आप डेली समय का हेरफेर करेंगे तो आपका जल देना जो है कोई माईनी नहीं रखेगा तो आप जो हैं सभी एक बात का ध्यान रखें कि आप किसी भी समय जल दें जैसे सूरी जब उकता है उसके एक घंटे के भीतर ही अमें जल जो है अर्पित करना होता है अगर आप वो नहीं कर सकते हैं तो आप अपना एक नियम बना लीजे और उसी समय पर डेली जल देने की ज अभी आपको निश्ची तोर पर जो है इसका फल मिलेगा इसके बाद सूरी जल देते समय आपका मुख जो होगा सदेव पूर्वदिशा की हो रहो होना चाहिए जहां से सूर उकता है आप अगर मल्टी में रहते हैं या बिल्डिंग्स में रहते हैं आपके घर के आगे बहुत सी मल्टी है मौल है या आपको दिखाई नहीं देते हैं सूर देवता कोई चिंता या कोई परेशानी की बात नहीं है आप पूर्वदिशा की और मुख करके सूर देव का ध्यान करते हुए जल अर्पित करें कभी भी आपका जो मुख होगा उत्तर दशिन या पच् अगर आपके घर के बाहर सूर देवता नहीं दिखते हैं बारिश की वज़े से किनी वी वज़ाओं से आपको बिल्कूल भी परेशान नहीं होना है आपके दिल में भावना होनी चाहिए जो दल देने की उसके लावा आपको पूर दिशा की और मुख करके सूर देव का ध् अगर आप जल देते हैं उसमें पुश्प और चावल अक्षद याने मिला सकते हैं परन्तु किनी कंट्रीज में जैसे पुश्प नहीं मिलते हैं कई महिला जैसे घर पर ही रहती हैं उन्हें पुश्प नहीं मिल पाते हैं बिल्कुल चिंता नहीं करनी हैं क्योंकि पूजा पार्ट बहुत गहन चिंतन से करते हैं मंत्रों का अचारन करते हैं परन्तु अगर हमारी परिस्तिती नहीं होती है तो देवी देवता कभी भी इस चीज़ के लिए नहीं कहते हैं कि आप ये पूज़गर आपकी भक्ती भाव सबसे मेन होती है पुश्प अगर आपको मिल जाते हैं तो आप पुश्प जो है लाल रंग के उसके अंदर पानी के अंदर डाल कर जो है जल अरपित करेंगे चावल डाल सकते हैं परन्तु चावल टूटे वे नहीं होने चाहिए इसके अलावा अगर आपको पुष्प नहीं मिल पाते हैं तो आपको बिल्कूल भी चिंता नहीं करनी है साथ ही साथ अगर सूर्य देव का मंतर जाप करते हैं तो इससे आपको विशेश लाब होता है सूर्य मंतर जो होते हैं बीज मंतर का जाप कर सकते हैं सरकारी नौकरी के अलग मंतर होते हैं, ग्रहस्त जीवन के लिए अलग मंतर होते हैं, तो आप किस वजह से सूर्य देवता की अराधना कर रहे हैं, उसके लिए आपको एक निश्चित मंतर जो है, उसी मंतर का जाप करना है, अब मंतरों के लिए अलग-अलग मंतर जो है, हम description box में दे देंगे कृपया उन्हें देख लीजिए आप इसके अलावा ऐसा माना जाता है लाल वस्त्र पहनकर सूरी देफता को अगर जल दिया जाए तो यह प्रभावी बन जाता है याने की यह और जादा प्रभाव देता है और लोटा जो है आपको तांबे का लोटा लेना है इस बात का ध्यान रखें जल सदेव साफ होना चाहिए कई बार जल हम घर पर भर कर रख लेते हैं परन्तु साफ धुलेवे बरतन में भरा हुआ जल जो है आप एक से दो दिन के लिए प्रयोग कर सकते हैं क्योंकि कई जगाओं पर पानी की बहुत दिक्कत होती है तो ऐसे म वही जो है आपका जल आपने एक साफ धुलेवे बरतन में रखा हुआ है उसके बाद जो पूजा का जल है उसका प्रयोग कर सकते हैं अब जल अरपित करने के बाद आप जो है धूप अगर बत्ती से पूजा करनी चाहिए अर्द देते समय हाथ सिर से उपर की और होना चाह जितनी उचाई तक आपके हाथ जा सकते हैं उतनी उचाई तक स्ट्रेट हाथ खड़े करके आप जल दे ऐसा माना जाता है उतनी ही उचाईयां आप राप्त करते हैं जल अरपित करते हैं समय आप जो है ऐसा महसूस करें कि सूरी की सातों किंड़नी आपके शरीर पर पढ़ लिए उस प्रकार से आपको वही खड़े ओकर तीन परिक्रमा करनी होती है. तो पहले आपको ध्यान करना है, मेरी पुत्री का विवा हो जाए, मेरी पुत्री का विवा हो जाए, और उसके बाद आपको यह जो मैं मंत्र कहूंगी, यह कहना है, अगर आप नौकरी चाहते हैं, सरकारी नौकरी चाहते हैं, तो पहले आपको कहना है, मुझे सरकारी नौकर मुझे मिल जाए या अगर आप प्रेम विवा करना चाहते तो हमारा प्रेम विवा हो जाए ऐसा जो भी आपकी मनोवांचित इच्छा है उसे कहेंगे उसके बाद आपको ये मन्तर बहुती जादा दिल से और बहुती भाव के साथ ये मन्तर कहना है मंत्र इस प्रकार है फिर से कह देते हैं आपको इस मंत्र का उचारण करना है ये मंत्र जो है हम डिस्क्रिप्शन में भी लिख देंगे आप इसे याद कर लीजिए कागस पे लिख लीजिए परन्तु जब सूरी देवता को अर्द देंगे तब आपको जो है ऐसे हाथ नीचे करकर कागस पर देख कर नहीं पढ़ना है हाथ आपके दोनों सिर के उपर होने चाहिए जला परपित करेंगे और उसके बाद मनी मन और उच्चारण जो है उची अवाज में करेंगे तो भी बहुत शुबला मिलेगा आपको अब आपको सदेव जो है सूरी को जल देने के लिए तांबे के पात्र का ही प्रयोग करना है करिपया शीशे प्लास्टिक चांदी आदी किसी भी धातू के बरतन का प्रयोग नहीं करना चाहिए सूरी को जल देते समय केवल केवल जो है तांबे का पात्र का ही प्रयोग करना चाहिए चांदी क्योंकि चंद्रमा का प्रतीक मानी जाती है ठंडा होता है उसका जो गुण होता है और सूर्य देव जो होते हैं अगनी याने तेज के देवता माने जाते हैं तो आप कभी भी चांदी के बरतन का प्रयोग ना करें साती सूर्य को जल चड़ाने के अन जो बहुत से फायदे वो ये होते हैं कि आपके दूसरे ग्रह भी बहुत मजबूत हो जाते हैं कई लोग अर्द देते समय गुड़ चावल और जो है दूद भी मिक्स कर लेते हैं ये अर्थ ही न होता है इसका प्रभाव कुछ नहीं लगत है कुछ कहते हैं मंगल बढ़ जाता है कुछ कहते हैं कि आपके जो दूसरे घ्रह है वो तेज हो जाते हैं परन्तु कुंडली के भाव देखकर ही ये कोई उपाय बताय जाता है अगर आप सिर्फ और सिर्फ केवल भाव से जल देंगे तो भी आपको उतना ही फायदा होगा मीठा जल या गुड जब मिला कर जल देने से आपको कोई फायदा नहीं होने वाला है ऐसा ग्रंतों में भी साफ दिया हुआ है इसलिए आप जो है केवल जल दें अगर आपको कोई उपाय बताय जाते हैं मीठा जल या गुड तो आपके वो कुंडली के हिसाफ से बताय जा आपको अपने शरीर में या हतेलियों में गर्माहट महसुस होने लगती है, सिर भारी होने लगता है, तो आप समझ लीजिए आपकी पूजा जो है बहुत आपने दिल से करी हो और स्विकार हो गई है, क्योंकि सूरे देवता को जल देने के बाद हमें 11 दिनों के अंदर ही हमा हाथ बहुत गर्म होने लगते हैं, सिर हलका सा गर्म होने लगता है, शरीर में आपको गर्माहट और पसीना जैसे महसूस होने लगेगा, तो आप समझ लीजिए आपकी पूजा जो है निश्चित gives दोर स्विकार लीग है, और आप ये कारे करें निश्चित तोर पर कर सकत गर में सुक शांती का वातावरंड बनता है जीवन में कौशल निखर कर आता है व्यापार का जो काम है अच्छा बनने लगता है तदा आप जो है कहीं ना कहीं आप में ऐसी शमता आने लगती है जो आप बहुत सारे लोगों को अपने साथ लेकर चलने वाले हो जाते हैं यान निखार है वो देखा गया है कि उनमें जो है प्रधानता गगुनाता है वो लोगों को साथ लेकर चलने वाले बनने लगते हैं खास तोर पर राजनीती से अगर आपका वास्ता है या आप सरकारी नौकरी में जाना चाहते हैं किसी उचे पत की कामना करते हैं व्यापार में बहुत उचा बनना चाहते हैं तो आपको ये कारे जरूर करना चाहिए भाईयों और बहनों आज अपनी वाणे को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज के वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा और हम फिर मिलेंगे किसी नईवशे पर चर्चा करते हुए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए धन्यवाद दोस्तों